गीता का दूसरे धाय का 22 सा शोग है इसके मताबिक हम लोग से पर जिसे आत्मा एक शर्ट चेंड करती है हम लोग एक शरीर को चेंड करके नया जन लेते हैं लेकिन जब इसको प्रूव करने की बारी आई तो उसमें लिखा गी आते हैं हमें 84 लाग योन्यों का आध्मन करना करने के लिए मैंने पद्मपुरान का 58 अध्याय का पांचवा शोग पर ये पूरा एक शोग मेंचेंड है और पद्मपुरान आज से 5000 पहले लिखा गया और आज से 5000 पहले ना बॉट्णी थी ना जॉली थी उसको पूझर इस प्ताया था कि 84 लाग की प्रजातियां है सबस तो युनाइटेट इंग्रेंट के जो जो तो इसको प्रफेश्ट इस चंडर बोज ने इसको एक 15 साल पहले इसका पूलिक्स की में सब्सक्राइब नहीं मिल सब्सक्राइब क्योंकि उन्हें बोला उस्ते टीक्त है इसका बत्रासी लाग म्यों में 22 अहीं है उसको साह्थता है उसके बाद 9 07 ऑनीहां हम लोगों घो जमीर के बीचे यानि पाणि और जल्पर है उसके बाद्ग एन रहा हम लोग। किरे लाइं लो पष्ठी रिवर्व होते हैं सिमिरली गार बियर हम बाइब के बार बार ऑधर बुरार समीं बोग का जनु लेना पड़ता है जाके हम लोगों को चराइसी लाग के बाद मुश्य के हैं लेकिन हमारे कर्मा दूसार फिर हम लोगों कि तबारा किसी भी योली में जाते हैं। इसका मतलत था कि क्योंकि मैं डॉक्टर हूँ, इस प्रफेशन में बड़ा अफने अब दर्ब मेस्बश करता हूँ कि इस प्रफेशन को हमें मेने चूज किया है, तो मुझे मुझे मूझे मिला है लोगों की सेवा करने की सो लेकिन इसके साथ तो हमारे धर्न कहता है, हम उसी को फॉलो करना है कि जिस घर में जन्म दिया है उसके मुताबिक मेरे उताब हम लोगों के ऐसे कर्म करने चाहिए हम लोगों को इस चुरासी का शेक्टा पर नहीं पढ़ना चाहिए और हम दोबारें इस जगह में आए तो मेरा यही आख से मिलेजन है तो भी इस सारब साइट कि अध्यू रूम है। Thank you!